हेलो एवरीवन स्वागत आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD चॉप में राजीव गांधी नवोदे विध्याले से सिक्षक भरती 2024 विग्यापन जारी किया गया है जिसमें पोस्ट ग्रेजवे टीचर्स की वेकंसी है और ट्रेंड ग्रेजवे टीचर्स की वेकंसी आई हुई है लास्ट डेट जो है इसमें 30 सितंबर 2024 है नया अड़र्टीजमेंट है कोई एक्जाम नहीं है इसमें सेलरी जो इसमें 30,000 पर मंट रहने वाली है तो चलिए देख लेते हैं ऑफिशल वेबसाइट पर जाकर कौन-कौन इसमें आविदन कर सकते हैं कैसे जो है आविदन करना है एज, क्वालिफिकेशन, सब्जेक्ट वाइज क्या कही गई है और कौन-कौन से सब्जेक्टी वेकेंसी जारी की गई है ओफिशल वेबसाइट पर आएंगे स्कूल एजुकेशन पोर्टल तो सबसे पहले जो है सब्जेक्ट देखेंगे अगर आपका सब्जेक्ट है तो ही आप लोगों के लिए उप्योगी रहेगा ये वीडियो लास्ट तक जो है आप देखें अगर आपका सब्जेक्ट नही है तो फिर जो है अंतर तक वीडियो देखने का कोई फायदा नहीं पीजीटी हिंदी की वेकेंसी है पीजीटी कंप्यूटर साइंस की वेकेंसी है टीजीटी विज्यान की वेकेंसी है टीजीटी सामान्य सामाजिक विश्य की वेकेंसी है टीजीटी अंग्रेजी की वेकें चाहिए और अधिक्तम आयू निर्धारित पदों हेतु वरतमान में प्रश्लित नियमों या नियमा नुसार के अनुसार होगी। यानि TZT के टीचर्स की 35 एर रहेगी और PZT के टीचर्स की 40 एर रहेगी उच्चतम आयू सीमा में सासन आदेश में वर्नेत छूट नियमा नुसार दे होगी तो यहां category wise जो है छूट मिलने वाली है TZT कला के लिए अगर आप अप्लाए करेंगे तो आपके पास जो है कला विसे में B.A.D. होना चाहिए नियूंतम 4 वर्स की उपादी और अगर यह नहीं है तो drawing even painting या drawing design या प्राविदिक कला painting इसमें सनातक की उपादी TZT के लिए सनातक यानि graduation के साथ में B.A.D. और C.T.E.D. पेपर 2 आपका qualify होना ज़रूरी है सामाजिक विशय के लिए अगर आप apply करेंगे तो भूगोल, अर्थसास्त्र, नागरिसास्त्र और इतिहास में से किनी दो विशयों के साथ जो है आपने graduation complete की हो B.A.D. complete हो C.T.E paper 2 या UTEP paper 2 आपका qualify होना जरूरी है ठीक है इसी तरीके से TZT विज्ञान के लिए post graduate teachers computer science के लिए computer science में आपने master degree की है या इसनातक के साथ में B.A.D. किया है या फिर computer application में M.C.E. किया है apply कर सकते हैं PZT हिंदी के लिए हिंदी में आपने master degree की हुई है और साथ में जो है भा विशाय के साथ इसनातक या भारत में विदी द्वारा इस्तापित किसी विश्व विधाले से सास्त्री की उपाधी ठीके और बी एड भी मांग रहे हैं अब देख लेते हैं कैसे अप्लाइ करना है नोटिफिकेशन आप कहां पर देख सकते हैं अफिशल वेबसाइट पर आपको आना है educationportal.uk.government.in आप गूगल पर सर्च भी कर सकते हैं या फिर आप लोगों को लिंक प्रोवाइड किया जाएगा उस पर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने आएगा राजीव गांदी नवोदे विध्याले दहरादून guest faculty registration तो आतिती सिक्षक की वेकैंसी है राजीव गांदी नवोदे विध्याले दहरादून में इस पर ही आप लोग क्लिक करेंगे जो लिखा हुआ है school का नाम faculty registration इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहीं पर आप लोगों को notification पढ़ने को मिलेगा और आविधन करने का जो process है सबसे पहले registration करना है यहाँ पर देखें शाशन आदेश जो भी है यानि आयू सीमा में जो छूट है यह सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़ने को मिल जाएंगी और notification के लिए fourth number पर आप लोगों को PDF फाइल मिलेगी इस पर click कर लेना है अगर कुछ आपके mistake हो जाती है form में online आप लोगों को form fill करना है कोई mistake होती है तो यहाँ पर correction के लिए आप लोगों को fifth number पर click करना है और apply करना कैसे है click here for new registration पहले new registration करना है अगर आप नए हैं तो click here for search registration number जैसे ही आप इसे fill कर लेते हैं submit कर लेते हैं उसके बाद जो है आप लोगों को form मिल जाएगा online ही आवेदन करना है आप लोगों को कोई fees जो है आपको नहीं देनी है बाकी जो advertisement में क्या लिखा हुआ है सितंबर 2024 को ये जारी किया गया है रिक्तपदों की संख्या जो भी अत्थिती सिक्षक PGT, TGT में subject हैं समय एक-एक vacancy है और हाँ ये देखें आप आवेदन की प्रारम करने की ति थी तो 11 सितंबर 2024 से आवेदन start है और अंतिम्तिती है 30 सितंबर 2024 उसके बाद आप form apply कर देंगे और 18 अक्टूबर 2024 को जो भी selected candidate होंगे उनकी सूची जारी की जाएगी official website का link आप लोगों को provide किया जाएगा ताकि आप लोग जो है चेक कर सकें कि आपका नाम उसमें है या नहीं जिनका application form बिल्कुल सही और जो qualification कही गई है वो आपकी बिल्कुल सही होती है तो आप लोगों को demo teaching के लिए बुलाया जाएगा TGT के लिए 23 अक्टूबर 2024 को PGT के लिए 25 अक्टूबर 2024 को ठीक है demo teaching होगी exam नहीं होगा और भी कुछ important है तो आप जो है पढ़ सकते हैं पेजिस की PDF फाइल है form भड़ने से पहले जो जरूरी बाते हैं वो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगी तो permanent की जब vacancy आईगी तो उसकी salary इन्होंने यहाँ पर mention कर दी है और फिलाल जो है guest faculty के पद हैं यह यह हमने देखी लिया है qualification आयू सीमा हमने चेक कर ली है अभी सबसे महतपूर लाइन यह है कि सभी राज्यों के कैनी रेटिस में आविदन नहीं कर सकते हैं यहाँ पर लिखा है कि अभिरतिका उत्राखन के किसी सेवा योजन कार्याले में आविदन करने हैं तो धारित अंतिम तिति तक registration होना अनिवार है अगर registration आपने करा रखा है किसी भी सेवा योजन कार्याले में फिर तो आप अपलाए कर सकते हैं या फिर आविदन की last date से पहले जो है registration अगर आपने करा लिया तो आविदन कर पाएंगी ठीक है तो यहां सभी राज्यों के candidate तो आविदन नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहां पर मूल लिवास प्रमाण पत्र मांगा जाएगा उत्राखन राज्य का तो इसमें थोड़ा सा मुस्किल आएगी उत्राखन राज्यों के जो candidate है वो तो अप्लाई कर ही पाएंगे TGT के लिए 27,000 पर मंद जो है इसमें सैलरी है PGT के लिए 30,000 पर मंद सैलरी है दैनिक उपस्तिती की आधार पर जो है यह दे होगी ठीक है बाकी मैंने आप लोगों को पूरी PDF फाइल जो है पढ़के बता दी है जो भी candidate आविधन करने के इच्छुक रहेंगे दुबारा से जो भी साशन आदेश दिये गए हैं उनको जरूर पढ़ें उसके बाद आविधन करें फीस नहीं है इसमें चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वेकेंसी के साथ किसी भी राजजी की वेकेंसी जारी होती है कॉंट्रेक्ट बेस पर चाय पर्मानेंट सब भी आप लोगों को बताई जाएगी थैंक्यू